कैसे आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel studywithyogesh में। आज हम लोग घातांक और करणी का जो चैप्टर देख रहे थे उसका थर्ड पार्ट है बच्चों। यही वीडियो आपकी, यही जो टॉपिक है ये थोड़ा सा लंबा लगता है क्योंकि इसमें ना जो जैसे हम लोग हिंदी में कहते हैं अंक गणित, बीज गणित, तो ये जो अर्थमेटिक वाला पोर्शन है बच्चों वो इसमें कम रहता है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, इस चैप्टर को थोड़ा सा संयम के साथ सीखना है और बहुत लंबा समय है, जैसे इसलिए मैं आपको दो से तीन टाइप से ऊपर नहीं करा रहा हूं एक दो एक दिन में, ठीक है। ये जो वीडियो है बच्चों पांच से छह क्लासेस लेंगी घातांक और करणी वाली। उसके बाद के जो चैप्टर है अनुपात, समानुपात, एवरेज, परसेंटेज, हम उसको बहुत मतलब रैपिडली उसको देखेंगे, मतलब सिखा के आपको पढ़ाऊंगा। और मैं ये सोच रहा हूँ, मेरा टारगेट ये है कि बहुत जल्दी आप लोगों का मैथमेटिक्स वाला अगर पोर्शन कवर हो जाए तो फिर subinspectorexam के लिए अदर सेक्शन को देखने के लिए बहुत आसान हो जाएगा। जैसे हिंदी का सेक्शन जो पढ़ाया है वो आप लोग देख ही रहे होंगे और जो नहीं पढ़ाया वो टॉपिक मैं कवर करवाऊंगा आप लोगों के, अभी तो बहुत समय है। और करंट अफेयर्स हम लोग करेंगे, उसको कवर करेंगे। यहाँ जीएस के लिए मैंने आपको बताया क्या करना है क्या नहीं करना, रीजनिंग के टॉपिक फिर देखे जाएंगे, ठीक है। देखिए आज बच्चों बहुत अच्छा और बहुत इंटरेस्टिंग टाइप के क्वेश्चन जो बहुत लगते हैं इजी और पेपर में आते हैं, कई बार हम क्वेश्चन कंफ्यूज कर जाते हैं। देखिए पहले मैं आपको ये टाइप दिखा रहा हूं, पहले समझना मैं क्या कहना चाह रहा हूं, ठीक है। यहाँ पे ये एक्स की वैल्यू पूछेगा बच्चों आपसे, क्या कहेगा देखो इस टाइप से क्वेश्चन देखेगा। जैसे यहाँ पे लिख दिया बच्चों एक्स की पावर y इक्वल्स टू एक्स की पावर जेड, ऐसा कुछ लिख दिया। तो इस केस में आप क्या कर सकते हो, बेस समान है, यहां भी x है यहां भी x है, तो ये y बराबर z लिख सकते हो बच्चों, ठीक है। इस तरीके से हम लोग इसको चलाएंगे, यानी ये टाइप इसी टाइप का है, यानी आपको इस टाइप की चीज दी होगी। अब आपको सर ऐसे मजा नहीं आ रहा, प्रैक्टिकली बताओ। प्रैक्टिकली जैसे देखो यहाँ पे इसने दे दिया टू की पावर x और यहां दे दिया टू की पावर सिक्स, बेस समान है टू टू, तो x बराबर कितना लिख सकते हो सिक्स, मतलब इस टाइप के आप लोग क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। यानी हमें x फाइंड करना होगा इस टाइप वाले क्वेश्चंस में, क्या करना क्या फाइंड करना होगा, x फाइंड करना होगा इस टाइप्स के क्वेश्चन में। अब दूसरी चीज ध्यान रखना, बाई चांस बेस समान न दिया हो तो क्या करोगे, तो बोलो सर बेस समान करेंगे, बेस समान नहीं दिया होगा तो बेस समान करेंगे। अब मैंने बोला कि अच्छा बताओ बेस समान कैसे करोगे, मैं बताता हूं कैसे करोगे। देखो बाई चांस आपका ऐसा दे रखा है, यहां आपका दे रखा है टू की पावर एक्स प्लस फोर, ठीक है, और यहां इक्वल्स टू के इधर दे दिया एट की पावर नाइन। अब बताओ, अब मैंने, अब क्या आप ऐसा लिख सकते हो एक्स प्लस फोर बराबर नौ? ना, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं लिखोगे ऐसा, ठीक है। ऐसा गलती करोगे तो डंडा पड़ेगा, सिंपल से, हाँ, मजाक वाला डंडा, सच सीरियस मत लेना यार। देखो यहां ध्यान रखने वाली चीज ये है, बेस समान होने पर पावर को आप लिख सकते हो इक्वल, ताकि आपकी एक्स जैसे ये टू की पावर एक्स बराबर टू की पावर सिक्स है, आपको पता है सर ने बताया था बेस समान है तो एक्स बराबर छह लिख देता हूं एक्स की वैल्यू। अब यहां एक्स कैसे, अब आप ऐसा कर दोगे एक्स प्लस फोर बराबर ये ऊपर वाला ये नाइन, ये गलत, ये गलत हो जाएगा बच्चों, ये सही नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए मैंने क्या कहा, बेस का समान होना बहुत जरूरी है, तब आप एक्स है। अब बेस समान नहीं है तो अब आप क्या कर सकते हो बेस समान बनाने के लिए, क्या आपको क्या चाहिए, टू है, अब इसको टू बनाना है। अब ये तो ऐसा ही रहेगा टू एक्स की प्लस पावर फोर ये, अब इसको टू बनाना है। अब टू कैसे बनाओगे बच्चों, क्या आप आठ को दो के उसमें लिख सकते हो, टू के किसी फॉर्म पे बिल्कुल लिख सकते हो। टू का क्यूब कितना होता है, दो दूना चार दूना आठ। आप सिंपल सी करना, ये जो बेस है ऐसा ही लिख देना। अब ये जो नंबर होगा ये देखना कितने का क्यूब कितने का स्क्वायर, पक्का ऐसा ही बैठेगा, या किसी का स्क्वायर बैठेगा या किसी का क्यूब। ये दो है ना, अब ये आठ को दो की किसमें लिख सकते हो आप, क्यूब में लिख सकते हो, दो दूना चार दूना आठ, यानी दो की पावर तीन। दो की पावर तीन लिखूं या आठ लिखूं, एक ही चीज है या नहीं है मुझे ये बता दो। दो की पावर तीन लिखूं या दो की पावर एट लिखूं, बराबर है कि नहीं है? बिल्कुल है। वो इसलिए मैंने लिखा है ताकि बेस समान हो जाए। और ये बाहर से नौ है तो इसके बाहर नाइन आ जाएगा, ठीक है। अब बताओ परसों क्या सिखाया था मैंने, जब किसी की पावर में कोई नंबर हो और उसके साथ बाहर से दूसरी पावर हो, दोनों आपस में क्या होते हैं बताया था, मल्टीप्लाई हो जाते हैं, गुणा हो जाते हैं, ठीक है। तो आप भी कर दो, टू एक्स प्लस फोर तो ऐसा ही रहा। अब देखो टू, दो की पावर तीन और इंटू ना, नौ तीन सत्ताईस, क्या दो और दो बेस समान मिल गया तो आप क्या कर सकते हो, x plus four equal to कितना लिख सकते हो, ट्वेंटी सेवन। अब देखना बच्चों इसको कैसे सॉल्व करते हैं, ये तो पता ही होगा आपको। ये होता है बच्चों एक चर होता है, एक अचर होता है, ठीक है। ये वेरिएबल होता है एक्स वगैरह, और जो डिजिट होते हैं एक दो तीन चार, ये नॉन वेरिएबल होते हैं। तो आप क्या कर सकते हो, ये एक जो एक जैसे जो एक्स वाले वो एक साथ रख दो, जो नॉन एक्स या नॉन वाई वाले वो दूसरी साइड ले जाओ। तो जब हम साइन दूसरी साइड इक्वल्स टू के इधर उधर करते हैं तो साइन चेंज हो जाते हैं, चिन्ह बदल जाते हैं, बशर्ते प्लस वाला माइनस, माइनस वाला प्लस, इंटू और डिवाइड वाला नहीं है, ठीक है। प्लस वाला माइनस, माइनस वाला प्लस, तो एक्स यहीं रहने दो, ये इक्वल्स टू के वहां सत्ताईस, ये इधर आ गया, ये प्लस में है तो ये माइनस, तो x की वैल्यू कितनी आ गई 23। क्या ये टफ है? नहीं होगा। अब आपको मैं इसके क्वेश्चंस कराता हूं, ध्यान रखना बहुत आसानी से इसके क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं, बहुत इजीली। आपसे x फाइंड करने को बोलेगा तो एक टाइप का क्वेश्चन आपका बहुत अच्छे से बन जाएगा, ठीक है। देखो क्वेश्चन लिखो, क्वेश्चन नंबर टू की power x equal to two की पावर फोर में x की वैल्यू क्या होगी, तो क्या लिखोगे x इक्वल टू फोर। क्यों? क्योंकि आपका बेस समान है तो घात पावर जो होती है वो इक्वल टू इक्वल, ये x बराबर चार हो जाएगा, ठीक है। आंसर आ गया आपका। क्वेश्चन नंबर टू सेकंड लिखो बच्चों, Three x plus two equals to three की पावर फाइव। क्या बेस समान है? बिल्कुल समान है, थ्री और थ्री। तो आप क्या लिख सकते हो, x plus two equals to five और x बराबर कितना हो जाएगा बच्चों, ये फाइव के इधर चला जाएगा टू, ठीक है, प्लस में है तो माइनस हो जाएगा, पांच में से दो घटाओ तीन हो जाएगा, तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बच्चों, थ्री आ जाएगी, ठीक है। क्या मुश्किल है ये क्वेश्चन करना, इस टाइप का क्वेश्चन करना? अगला क्वेश्चन आप इसी तरीके से प्रैक्टिस में लेके आओ। अगला क्वेश्चन लिखना बच्चों आप लोग, आ, ये क्या कहेगा, फाइव में से टू माइनस किया ना आपने, हाँ थ्री हो गया। अगला क्वेश्चन आप लोग देखो बच्चों, x plus two equals to five, x equals to five minus two, x equals to three, ठीक हो गया। अगला क्वेश्चन आपने देखना है बच्चों, ठीक है, two three two x plus one, three की power two x plus one, three की power two x plus one, ठीक है, इसकी वैल्यू दे रखी है इसने इक्वल्स टू के उधर करके थ्री की पावर सेवन, इसको सॉल्व करो और कहेगा थ्री की पावर सेवन, एक्स की वैल्यू निकालो कहेगा, तो एक्स की वैल्यू क्या है, बेस समान है तो पावर क्या होंगी, equals two x plus one equals to seven, two x कितना हो जाएगा, वन इधर चला जाएगा ना माइनस में, सेवन माइनस वन कितना हो जाएगा सिक्स। अब ये टू नहीं जाएगा उधर, ठीक है, मैंने क्या कहा, जब प्लस और माइनस में चीजें होती हैं तो वो इक्वल्स टू के इधर उधर जाती हैं और चेंज बदल जाती है। ये तो टू तो इंटू में है बच्चों, कोई साइन नहीं है तो इंटू का मतलब इंटू में है तो ये डिवाइड में चला जाएगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो एक्स बराबर क्या होगा सिक्स बाई टू, तो एक्स इक्वल्स टू कितना हो गया बच्चों थ्री, आंसर कितना आ गया एक्स इक्वल्स टू थ्री आ गया। क्या ये मुश्किल लग रहा है क्या आपको इस टाइप के हल्के क्वेश्चन? अब यार बेसिक कैलकुलेशन तो आपको करनी ही पड़ेगी ना, अब ऐसा भी नहीं हो सकता कि अब ये छोटी छोटी कैलकुलेशंस मैं आपको बताऊं कि ये प्लस के वहाँ माइनस जाता, माइनस के वहाँ प्लस, ये तो मतलब बहुत बेसिक चीज़ है। अगला क्वेश्चन देखो, बाई चांस ऐसा लिखा five two x minus one equals to five की पावर फिफ्टीन और पूछा एक्स की वैल्यू निकालो। आपको पता है बेस समान है, बेस समान है तो क्या करोगे, पावर को इक्वल्स टू के इधर लिख दोगे, ठीक है। तो सॉल्व कर दो, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा वन वहां जाके, ठीक है। टू एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा बच्चों, पंद्रह में एक जोड़ो सोलह हो जाएगा। अब ये टू इंटू में है, यहाँ डिवाइड में चला जाएगा, x equals to sixteen by two और सोलह को दो से भाग दो कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा। क्या मुश्किल है इस टाइप का क्वेश्चन? मुझे नहीं लगता कि बच्चों मुश्किल है, ठीक है। अगला देखो three two x plus one, अगला थ्री की power two x plus one equals to, यहां लिख दिया ऐसे नाइन, देखो इक्वल्स टू के इधर क्या लिख दिया बच्चों नाइन की पावर थ्री। अब कहेगा एक्स की वैल्यू निकालो, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, एक्स बराबर क्या होगा, ऐसा क्वेश्चन पूछ दिया। बहुत बेसिक है, आपने कहा यार सर ने कहा था बेस समान हो तो पावर, यहां तो बेस समान नहीं है, बेस समान नहीं है तो बच्चों इसको आपको तीन के रूप में तोड़ना है, ताकि ये तो तीन है ही है, इसको थ्री के रूप में तोड़ो। तो नौ को आप तीन का स्क्वायर लिख सकते हो या नहीं लिख सकते हो मुझे बताओ, तीन तीन नौ हो जाए या तीन का स्क्वायर लिखो ताकि आपका क्वेश्चन बन जाए। तो आपको तीन के रूप में तोड़ दो, तीन के ही रूप में क्यों तोड़ा, क्योंकि आपको बेस समान करना है। बेस इधर थ्री है, जितना यहां होगा उसको इसके फॉर्म पे, वो जो यहां नंबर लिखा है इसी के फॉर्म पे आपको इस वाले नंबर को तोड़ना है, इसी के रूप में तोड़ना है तो तीन तो लिख ही दो। अब नौ को क्या लिख सकते हो आप, तीन का स्क्वायर, तीन का क्यूब, तीन का स्क्वायर लिखोगे, ठीक है। और बाहर से कितना हो गया बच्चों, तीन का क्यूब। अब बताओ मैंने क्या बताया था आपको, three two x plus one, पिछली क्लास में बताया था जब पावर ऐसी होती है बच्चों आपस में मल्टीप्लाई हो जाती है, तो तीन की पावर कितना हो गया, तीन दूना छह, बेस समान हो गया तो पावर को लिख दोगे इक्वल टू के वहां two x plus one equal to six, two x equal to कितना हो गया five, x equal to five by two, answer आ गया आपका ढाई, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, फाइव बाई टू। मुझे बताओ कि क्या इसमें आपको कोई प्रॉब्लम हुई, मुझे लगता नहीं कि बच्चों कोई प्रॉब्लम हुई होगी, ठीक है। अगला इसी तरीके से क्वेश्चन लिखो, बहुत सिंपल से क्वेश्चन होते हैं बच्चों एक्स की वैल्यू पूछने का, और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, ये पेपर में आता है क्वेश्चन। अगला लिखो four two x minus one equal to eight का स्क्वायर। अब बताओ क्या आप पावर के इधर उधर सेम नंबर है, नहीं है, तो मैंने क्या कहा था, इस एट को और इस फोर को आपने सेम बनाना है। अब आप कैसे बनाओगे बच्चों, ये तो बनने का मतलब ही नहीं है। आपके लिए दिक्कत क्या होगी, अब आप फोर के इस एट को फोर का ना स्क्वायर लिख सकते हो ना फोर का क्यूब लिख सकते हो। बताओ यहां आपने टू फोर लिखा, क्या इसको फोर का स्क्वायर लिख दोगे, चार चौको सोलह हो जाएगा, नहीं लिख पाओगे। क्या फोर का क्यूब लिख दोगे, सिक्सटी फोर हो जाएगा, नहीं हो पाएगा। अब आप इसको फोर के रूप में नहीं लिख सकते हो, आपके लिए दिक्कत आ गई। अब आपने कहा यार मैं क्या करूं, आप एक काम करो, फोर के रूप में नहीं लिख पाते हो, एक बार टू के रूप में ट्राई करते हैं, इसको भी टू में करना, हमने बेस सेम बनाना है। क्या हम हम बेस, अब इसको बताओ कि दो के रूप में तो लिख सकते हो ना, दो दूना चार दूना आठ, अगर आपने इसको टू के रूप में लिख दिया तो ये फोर हो जाएगा, फिर भी गड़बड़ हो जाएगी। तो ऐसा करो इसको भी टू के रूप में लिख दो, इसको भी टू के रूप में लिख दो। आपने काम क्या करना है, दोनों को बेस समान बना देना है। अब आपका ऐसा पेंच फंसा, इधर जो दिया है वो यहाँ के इस इधर जो नंबर दिया है इसको बिना चेंज किए आप इसको इसी रूप में नहीं लिख पा रहे हैं, क्योंकि अगर आप सोचते हो कि ये फोर ही रहने दूं, इस एट को मैं कुछ लिख दूं फोर के फॉर्म पे कैसे लिखोगे, फोर का स्क्वायर करोगे या फोर का क्यूब करोगे तब भी नहीं आएगा। तो आप ऐसे केस में जब फंसते हैं बच्चों, आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों वाले को चेंज कर दो। आप इसको भी टू के फॉर्म पे लिख दो, टू का स्क्वायर कितना होता है दो दूना चार, इसको भी टू के फॉर्म पे लिख दो, टू का क्यूब कितना होता है आठ। तो आप ऐसा कर देना, ठीक है। तो इसको लिख दो दो का स्क्वायर, दो दूना चार, बाहर से उसका ऑलरेडी कितना है टू एक्स माइनस वन, ठीक है, और इसको कितना लिखोगे दो का क्यूब, और बाहर से कितना है स्क्वायर। अब ये क्या होंगे आपस में गुणा हो जाएंगे टू। अब बताओ दो से पहले टू एक्स को इंटू करो, दो दूना चार, चार एक्स हुआ, फिर साइन किसका है माइनस, दो से एक को इंटू करो, दो एकम दो इक्वल टू दो से किसको गुणा, ये तीन से किसको गुणा करोगे दो को, तीन दूना छह, दो की पावर छह। क्या बेस समान हो गया? अब तो आसानी से आप लिख सकते हो, देखो four x minus two equal to six, four x equal to eight, x बराबर आठ बट्टा चार हो जाएगा ना दो। क्या ये मुश्किल है? मतलब आपको लग रहा है कि ये मुश्किल है, मुझे लगता नहीं कि आपको प्रॉब्लम हो रही है। बच्चों सिंपल सा है, बहुत आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हो। क्यों? क्योंकि अगर आपका बेस समान नहीं दिया है दोनों साइड, तो आप ऐसा नंबर ढूंढना जिससे बेस समान बन जाए, दो के रूप में लिख देना, तीन के रूप में लिख देना, तो आपका क्वेश्चन बहुत आसानी से। ये क्वेश्चन पूछते हैं कि एक्स की वैल्यू क्या होगी, तो वहां हाथ पैर आपके फूल जाते हैं। इसीलिए मैं कह रहा हूं परेशान होने की जरूरत नहीं। घातांक करणी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड चैप्टर रहता है नॉन मैथमेटिक्स के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, ध्यान से समझना इस चीज को। अगला क्वेश्चन देखो, बाई चांस इसने दे दिया टू की पावर Two x minus one equal to eight का क्यूब, और बोलेगा फाइंड एक्स, एक्स की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अब आपको पता है कि यार टू, अब इसको टू, अब बहुत आपको पता है कि बेस समान नहीं है, सर ने कहा था बेस समान बना देना, ये तो बन जाएगा बहुत आसानी से। ये दो का क्या होता है, क्यूब होता है, और बाहर से ऑलरेडी क्या है, क्यूब है, ठीक है। तो two, two x minus one equal to तीन तिया नौ हो जाएगा, ठीक है। तीन से तीन को गुणा करोगे ना, मैंने बताया था टू की पावर नौ, तो बस बेस समान हो गया, लिख दो two x minus one equal to nine, two x equal to ten, ये प्लस हो गया, ठीक है, और एक्स डिवाइड में आ जाएगा टेन बाई टू यानी फाइव। क्या ये मुश्किल लगा आपको ये क्वेश्चन? मुझे लगता नहीं कि आपको बहुत ज्यादा इसमें दिक्कत आई होगी, ठीक है। अगला इसी तरीके से क्वेश्चन लिखो बच्चों, प्रैक्टिस करते रहना इनकी, ठीक है। मतलब ये एक बार सीख गए तो पेपर में बहुत आसानी से बन जाता है, ज्यादा परेशान होने की जरूरत आपको नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, नाइन की पावर लिख दो इसमें two x plus one equal to twenty seven का क्यूब। अब बताओ ट्वेंटी सेवन का क्यूब ऐसा लिख दिया इसने, फाइंड एक्स कह रहा है, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी। अब आपको पता है यार इसने फिर वही गड़बड़ कर दी। आपको पता है यार मैं बेस अगर सेम बनाऊँगी इसको तो मैं नौ के किसी भी रूप में नहीं लिख सकता हूं। देखो नौ तो यहाँ ठीक है, लेकिन इसको मैं कैसे लिखूं नाइन के रूप में? क्या मैं नाइन का स्क्वायर कर दूं, एटी वन हो जा रहा। अब नाइन का स्क्वायर एटी वन हो जा रहा तो वैसे ही उससे बड़ा तो नाइन का क्यूब का तो कोई मतलब नहीं। तो फिर मुझे मजबूरी में एक ऐसा नंबर ढूंढना पड़ेगा जो जिसके स्क्वायर या क्यूब या फोर टाइम में वो नंबर आए, वो तीन में आ जाएगा। देखो तीन का स्क्वायर नौ और तीन का क्यूब ट्वेंटी सेवन, यानी तीन में दोनों आ रहे हैं। मतलब आपको एक ऐसे नंबर में तोड़ना पड़ेगा जिसका जो दोनों नंबर किसी का स्क्वायर है किसी का क्यूब हो, ऐसे केस में तो आपको पता चल गया तीन का स्क्वायर होता है बच्चों। तो देखो ये आपने लिख दिया तीन का स्क्वायर, इसको तीन तीन नौ लिखो या तीन का स्क्वायर लिखो, ठीक है। बाहर से कितना है टू एक्स प्लस वन, और इस सत्ताईस को कितना लिख सकते हो तीन की पावर तीन, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, और बाहर से थ्री। अब बताओ ये आपस में क्या हो जाएंगे, इंटू हो जाएंगे, तीन तो ऐसा रहेगा, दो दूना चार ही फोर एक्स, फिर साइन किसका है प्लस का, दो एकम दो, ठीक है, और तीन को तीन से इंटू करो, तीन तिया नाइन हो गया, ठीक है, तीन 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 से तीन को नौ, नौ सॉरी तीन तिया नौ तीन सत्ताईस, ये ट्वेंटी सेवन हो गया, ठीक है। अब देखो बेस समान तो पावर आप इक्वल में लिख दो, four x plus two equals to twenty seven, four x equals to twenty seven में माइनस टू करो twenty five, x equals to twenty five by four. क्या मुश्किल हुई आपको इस क्वेश्चन को करने में? मुझे लगता नहीं कि ज़्यादा प्रॉब्लम आई होगी आपको। आ, एक बार रुक रहा है, थोड़ा कैलकुलेशन देखता हूँ। Three four x plus two equals to three के पावर ट्वेंटी, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, कितना होगा थ्री का क्यूब है ना, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस का क्यूब, ठीक हो गया, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस का क्यूब, ठीक, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस आ गए, ठीक हो गया। Four x plus two equals to twenty seven, four x equals to twenty five, x equals to twenty five by four. Check कर लेना, ठीक है, यही आएगा इसका आंसर, यही चेक कर लेना एक बार। नाइन क्या है, नाइन टू एक्स प्लस, इसको हमने थ्री का स्क्वायर लिखा, और बाहर से टू एक्स प्लस वन, इसको हमने लिख दिया तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, थ्री का क्यूब बाहर से थ्री हो गया, ठीक हो गया। अब ये इंटू होगा फोर एक्स दो दो चार प्लस दो एकम दो, ठीक हो गया, और तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, थ्री का क्यूब कितना हो जाएगा बच्चों, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस हो जाएगा, ठीक है, हाँ ठीक है। इस तरीके से इसको आप लोग करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन लिखो। अब मुझे लगता नहीं कि बच्चों आपको इसमें बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, अब आप इस टाइप का क्वेश्चन कर लोगे, तो इसलिए मैं इसका लास्ट क्वेश्चन करा रहा हूँ, ठीक है। अब देखो आपसे बहुत टेक्निकली एक क्वेश्चन पूछा गया बच्चों, आपको परेशान करने के लिए ऐसा क्वेश्चन पूछ देगा, eighty one two x minus eight equals to one, तो x की वैल्यू ज्ञात करो, तो x क्या, ऐसे पूछ देगा। अब देखना, अभी तक तो आप बेस समान कर रहे थे, अब क्या करोगे? मैंने क्या कहा था ऐसे क्वेश्चन में, किसी की पावर जीरो की वैल्यू एक होती है, याद करो किसी भी संख्या के पावर की वैल्यू जीरो अगर होगी उसकी वैल्यू एक होगी, ठीक है। इसके ब्रैकेट में लिखो किसी संख्या के पावर यानी इसमें अगर जीरो है, अगर जीरो तो उसकी वैल्यू एक होगी, उसकी वैल्यू एक होगी, ठीक है। अब देखो एक होगी कह रहा किसी संख्या के पावर में, अब हमें बेस सेम बनाना है तो लिख दो ना 81 की पावर जीरो, इसीलिए तो लिखा है ताकि 81 यहाँ है, 81 की पावर जीरो लिख दो तो जीरो की वैल्यू एक होगी तो एक हो जाएगा। देखो ऐसे सेम बनाते हैं, टू एक्स माइनस एट ये लिख दो, किसी भी संख्या की पावर की वैल्यू जीरो एक होती है, एक लिखो या इक्यासी की पावर जीरो लिखो, ऐसे क्वेश्चन में ऐसा कर देना, बस बेस समान हो गया, two x minus eight equal to zero, two x equal to ये साइन बदल जाएगा उधर जाके आठ, एक्स बराबर आठ बट्टे चार, आठ बट्टे दो, कितना आया बच्चों फोर आया, ठीक है। इसी तरीके से क्या मुझे लगता नहीं कि इसमें कोई प्रॉब्लम हुई होगी आपको, ठीक है। अगला लिखो 27 की power three x minus eight, twenty seven की power three x minus eight equals to one, तो फाइंड एक्स करो, एक्स को क्या होगा यार, सिंपल तो है, आपको पता है किसी की पावर जीरो की वैल्यू वन होती है, तो इसको ऐसे लिख दो twenty seven three x minus eight equals to सत्ताईस की पावर जीरो, बेस समान तो पावर को इक्वल में लिख देना, equals to zero, two x equals to eight, x equals to चार, ठीक है। एक्स इक्वल्स टू कितना आ गया बच्चों, चार आ गया। क्या इसमें आपको कोई प्रॉब्लम हुई? एक्स थ्री एक्स, एक मिनट ना, कितना twenty seven three x minus, अच्छा थ्री एक्स है, टू एक्स कर दिया मैंने, चलो इसको आप टू एक्स ही कर दो, लो क्या फर्क पड़ता है, क्वेश्चन में टू एक्स कर देना, क्यों कैलकुलेशन में मैंने इसको थ्री एक्स था टू एक्स कर दिया, इसको टू एक्स ही कर दो, थ्री एक्स भी करते हो तो यहाँ थ्री कर देना, x equals to eight by three हो जाएगा, ठीक है, जो भी आप लोग करते हो। क्या इस तरीके के क्वेश्चन में कोई दिक्कत हुई? अगर ऐसा क्वेश्चन आपसे पेपर में पूछता है और आपसे कहेगा कि इसकी वैल्यू निकालो तो आपको कोई प्रॉब्लम होगी? नहीं होनी चाहिए, ठीक है। एक ऐसा क्वेश्चन देख देता हूं आपको जिसको देख के आपको लगा लगेगा कि आत्मा परमात्मा के पास चलेगी, लेकिन जिसको सॉल्व करोगे फिर लगेगा आत्मा धरती पे ही है, ठीक है। तो चेक करना कि कैसे इसको करते हैं, चेक करो, क्वेश्चन टाइप लिखो, हाँ भारी भरकम दिखेगा क्वेश्चन देखने में, लेकिन होता नहीं है। देखो पहले ये लगाएगा करणी का साइन, क्वेश्चन लिखेगा, ठीक है, ये क्वेश्चन लिखेगा इसी तरह, बहुत बड़ा बड़ा दिखता है वहां उस पेपर में, ठीक है। फिर ये बंदा लगाएगा एक ब्रैकेट, ठीक, देन फिर करणी का एक साइन लगाएगा और लिख देगा करणी का नंबर चार, ऐसे ही करो, ठीक है। फिर लगाएगा एक बंदा ब्रैकेट, फिर करेगा करणी का साइन और लगाएगा टेन, ठीक है। देन लिखेगा बच्चों एक और, और ब्रैकेट, छोटा ब्रैकेट, फिर लिखेगा एक करणी का साइन और लिख देगा सिक्स, ये सिक्स है, ठीक है, चेक करते रहना क्या क्या लिख रहा हूं मैं। फिर लिखेगा फाइव का क्यूब, मतलब कोई नंबर लिखेगा फाइव, उसका इसने क्यूब कर दिया, ठीक है। ऐसे ही लिखना आप लोग जैसे जिस तरीके से मैं कर रहा हूँ, फाइव का क्यूब कर दे, फाइव का क्यूब बाहर कर दो, अंदर मत करना, फाइव का क्यूब करणी के अंदर कर देना, ठीक है, फाइव का क्यूब। देन ब्रैकेट बंद करके ये करेगा एट, यहाँ पे एट, ये वाला ब्रैकेट बंद हो गया छोटा वाला, ठीक है। अब ये वाला ब्रैकेट बंद करोगे, क्वेश्चन में दिया होगा, आपको सीखना नहीं है, ये तो ब्रैकेट वहां क्वेश्चन में दिया होगा, ठीक है। ये वाला ब्रैकेट लगाओगे, इसके बाहर लगा दोगे कितना, ट्वेंटी फाइव, और इसके बाद बड़ा सा वाला ब्रैकेट जो है वो भी बंद करोगे और इसके बाहर लिख दोगे आप लोग कितना, ट्वेंटी फाइव के बाहर फोर लिख दोगे, और पूछेगा फोर का, की वैल्यू क्या होगी, की वैल्यू, मतलब इस क्वेश्चन की वैल्यू। अब देखो, इसीलिए मैंने कहा आप इस क्वेश्चन को देखोगे तो आपकी आत्मा जो है परमात्मा के पास चली जाएगी, लेकिन जब सॉल्व करोगे तो महसूस हो जाएगा कि आत्मा धरती पे ही है, ठीक है। कुछ नहीं करना बच्चों, इस इन ऐसा जब क्वेश्चन दिखता है आपको, ऐसे क्वेश्चन की वैल्यू पूछेगा कि आपको यहाँ करणी दिए हुए। अब बताओ जिस ये करणी का साइन है ना, जहां पे कुछ नहीं लिखा होता उसकी वैल्यू कितनी होती है, दो। इस करणी की वैल्यू दो, इस करणी की वैल्यू फोर, इस करणी की वैल्यू टेन, इस करणी की वैल्यू सिक्स, ठीक है। और उसके बाद पावर में आ जाओ, पावर कौन सी, पहले एक पावर यहाँ पे थ्री, एक पावर यहाँ है एट, एक पावर यहाँ है ट्वेंटी फाइव, एक पावर यहाँ है फोर, इतनी है। तो ऐसे क्वेश्चन की वैल्यू जहां करणी के नंबर दिए हों, ब्रैकेट पर ब्रैकेट लगाए हों और पावर में चीजें दी हो, बहुत आसान है। आप कहोगे सर कैसे आसान है? आपको ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है बच्चों, सिंपल सी बात है, पावर की वैल्यू, जो पावर की वैल्यू दी होगी जैसे थ्री, एट, ट्वेंटी फाइव और फोर, इनको रखोगे ऊपर, तो रख दो आप लोग जैसे इनटू में, ठीक है। देखो सबसे पहले पावर की वैल्यू कौन सी है, थ्री, फिर पावर की इनटू में करोगे, फिर पावर की वैल्यू कितनी है एट, फिर पावर की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी फाइव, फिर पावर की वैल्यू कितनी है फोर, और है कोई पावर नहीं है। इसको डिवाइड करोगे जो नंबर दिया है उसके साथ पावर, ये नंबर ऐसा ही रहेगा, जो लास्ट में अंदर नंबर है ना करणी के अंदर वो ऐसा रहेगा। इसके साथ डिवाइड करोगे कौन सा, करणी के नंबर को। करणी का पहला नंबर बताओ यहां कितना है, जहां कुछ नहीं दिया होता है दो। दूसरा करणी का नंबर बताओ चार, तीसरा करणी का नंबर बताओ टेन, चौथे करणी का नंबर छह। बस ये जैसे आपने सॉल्व किया इसका आंसर आ गया, ठीक है। वो पांच की पावर में आ जाएगा। सॉल्व कर दो, देखो कैसे सॉल्व करते हैं।
इस चार से ये वाला चार कैंसिल हो गया, गुणा में है, ठीक है, एक चार तो चला गया। अब देखो तीन से ये छह कटा बच्चों दो बार, कितने बार कटा, तीन दूना छह, ठीक है। इस दो से ये आठ कटा बच्चों चार बार, कितनी बार कटा, चार बार कटा, ठीक है। अब देखना चार बार कटा, अब ये जैसे अब आप कैंसिल करते रहना, ठीक है। अब देखो चार बार कट गया, अब किस नंबर से कट रहा है, पांच से ये दस कटेगा दो बार, और पांच से ये पच्चीस कटेगा बच्चों पांच बार, ठीक है, इतना तो आता ही होगा। इस दो से ये चार कटा बच्चों दो बार, अब बताओ, और इस दो से ये वाला दो कट गया, ठीक है। अब कोई नंबर बचा क्या आपका, मुझे लगता नहीं कि कोई कोई नंबर बचे, बचेगा आपका। एक जो पांच बचा है उससे भी कट रहा होगा। रुको मैं इसको सेपरेटली सॉल्व करता हूँ, ठीक है, अलग से, क्योंकि कैंसिल करने में ना कंफ्यूज हो जाता है फिर ऐसे। एक मिनट रुको, देखो आपको क्या करना है, मैंने बोला जो घात के नंबर होंगे यानी power three into eight into twenty five into four divide करना है करणी के नंबरों से, यानी पांच तो ऐसा ही रहेगा, ये वाला पांच है, ठीक है। अब इसके पावर में देखो, ये करणी का नंबर पहला दो चार दस एंड छह, ये करणी के नंबर दो चार दस एंड छह। क्या इसके अलावा कोई है, दो चार दस एंड छह के अलावा, दो चार दस एंड छह, ऊपर three eight twenty five and four, three eight twenty five and four. अब आपको ये सॉल्व करना है बच्चों, ठीक है, ये सॉल्व करना है मतलब इस कैलकुलेशन को सॉल्व करना है। मैं साइड में कर देता हूँ, देखो ये कितने यहाँ पे करता हूँ, ठीक है, तीन आठ पच्चीस और चार डिवाइड में क्या है two four ten and six. अब इसको सॉल्व करते हैं, देखो तीन से छह कटा दो बार बच्चों, तीन दूना छह हो गया, ठीक है। इस चार से ये वाला चार चला गया, अब क्या बचा यहाँ, दो से ये वाला आठ कटेगा चार बार, ठीक है, दो से चार बार कट गया। अब क्या कटेगा आपका, दो से ये चार कट गया दो बार, अब किस क्या कट गया, दो से ये दस कट गया पांच बार, पांच से ये कट गया पच्चीस, कितना बचा वहां पे, पांच। पांच की पावर में कुछ आ रहा नहीं आ रहा, तो पांच की पावर सिर्फ एक आ रही बच्चों, पांच की पावर में क्या आ रहा, सिर्फ एक आ रहा, पांच की पावर पांच, यानी पांच की पावर में सिर्फ एक ही पावर आ रही बच्चों, पांच पांच के अलावा कुछ बचा क्या इसमें बताओ मुझे आप। आपने आपने इसको सॉल्व किया पा, पांच आया ना, मतलब आपको क्या करना है, इस पांच को मत देखो, आपने नॉर्मल सा क्या सॉल्व करना है, पांच की पावर में कुछ आया ये बताओ, पांच की पावर कुछ भी नहीं आ रही बच्चों, एक ही बचा वो, मतलब ये ये पांच मत देखे रहना, ठीक है। आपने इस पूरे को सॉल्व करके कितनी इसकी वैल्यू आई, पांच आई, तो जो इसकी वैल्यू आएगी बच्चों वही इसका क्या हो जाएगा, आंसर होना चाहिए, ठीक है। एक बार इसको क्रॉस चेक कर लेना, मुझे लग रहा है थोड़ा सा कंफ्यूजन इसमें कैलकुलेशन में, क्योंकि ये पांच की पावर में जाना चाहिए, ठीक है, पांच की पावर पांच जाना चाहिए, इसकी कैलकुलेशन देखनी पड़ेगी बच्चों एक बार, पांच की पावर पांच संभवतः होगा, फिर इसको चेक कर लेना एक बार, इसको चेक, अगर पांच की पावर पांच आ रहा तब तो ठीक हो गया, पांच इंटू पांच, नहीं तो पांच की पावर अगर सिंगल एक बच रहा होगा तो ये आंसर एक हो जाएगा, ठीक है। इसको चेक करना है एक बार इस कैलकुलेशन को सही तरीके से, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन एक बार देखते हैं, करने का तरीका यही है, क्वेश्चन कैसे सॉल्व करोगे आप, आप इस जो पावर्स को है मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड में इस जो रूट के अंदर होगा वो, और इनके साथ किसको डिवाइड करोगे, करणी वाले नंबर्स को, ठीक है। एक बार दूसरा क्वेश्चन चेक करता हूं, वरना इसका एक बार कैलकुलेशन चेक करना कि पांच की पावर पांच आ रहा है, पांच की पावर एक आ रहा है, मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना है, ठीक है। मैं एक बार दूसरा क्वेश्चन इसका चेक करता हूं। देखो आपको एक करणी का साइन मिला, यहां लिख दिया करणी में फोर, ठीक है। देन आपको एक ब्रैकेट मिलेगा, उसके बाद फिर आपको एक करणी का साइन मिलेगा, यहां आपको फिर करणी में क्या कर दिया इसने, फोर लगा दिया, ठीक है। फिर इसने एक ब्रैकेट लगा दिया, देन इसने फिर एक करणी का साइन लगाना है, वहां लग दिया इसने ट्वेंटी फाइव, ठीक है। देन इसने एक छोटा ब्रैकेट लगाना है, फिर इसने एक करणी का साइन लगाना है सिक्स, और उस सिक्स के साथ इसने करणी में लिखना है तीन की पावर दस, ठीक है, थ्री की पावर टेन, और ब्रैकेट बंद करना सॉल्व सॉल्व कर दो। पहले ब्रैकेट के बाहर लिख दिया इसने ट्वेल्व, सेकंड ब्रैकेट के बाहर लिखी गया टेन और थर्ड ब्रैकेट के बाहर एट, ठीक है, टेन एंड थर्ड ब्रैकेट के बाहर एट। इसकी वैल्यू सॉल्व करोगे, ठीक है। आपको कुछ नहीं करना बच्चों, आप तुरंत क्या करेंगे, ट्वेल्व टेन एट, सीधे क्या करेंगे, थ्री जो है ना ये थ्री, सबसे पहले आप पावर्स को मल्टी, ये जो है ये पावर्स को मल्टीप्लाई करोगे, ten into twelve into ten into eight, ठीक है, दस गुणा बारह गुणा दस गुणा आठ, ऐसे, ठीक। डिवाइड कर दोगे आप, दस बारह दस आठ को डिवाइड करोगे बच्चों किस नंबर से, तीन की पावर में करणियों की वो करणी चार चार पच्चीस और छह, ठीक है, ये है चार चार पच्चीस और छह, देखो चार चार पच्चीस एंड छह, इससे सॉल्व करोगे। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो तीन की पावर बच्चों चार बचेगा। क्यों? आप ये इसको मत देखना, ठीक है, इनको सॉल्व करना, ऊपर वालों को कट कुट कर देना एक बार, ठीक है, इनको कैंसिल करना, तो तीन की पावर सिर्फ चार बचेगा बच्चों, इसको सॉल्व करोगे तो उसका आंसर आपका एट्टी वन आएगा। तो क्या टफ है बताओ, ये पहला वाला चेक कर लेना एक बार, बस पांच की पावर एक आ रहा है, पांच की पावर पांच आ रहा है, ये चेक कर लेना बस, ठीक है। तो यहां से आप क्या करोगे, इनको कैंसिल, अब आप कहोगे सर कैंसिल कैसे करना है, कैंसिल करना नहीं आता। अब बच्चों थोड़ा सा आपको एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे, इस तीन को अभी तो हाइड रखो, ठीक है, इसको सॉल्व करना है, इस वाले को और इस वाले को, जो जिससे कट रहा होगा करना, लास्ट में तीन की पावर चार बचेगा आपका, वो आंसर आपका क्या हो जाएगा, एट्टी वन हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इसको करते हैं। अब हम एक लास्ट तरीके के क्वेश्चन को देखते हैं बच्चों, उसमें सबसे लार्जेस्ट और सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या होगा उसको हम लोग चेक करते हैं, बहुत आसान है, ठीक है। तो लिखो करणी में सबसे लार्जेस्ट और लोवेस्ट मतलब स्मॉलेस्ट नंबर फाइंड करना, तो हेडिंग लिखो आप लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ा और सबसे छोटा नंबर कैसे फाइंड करते हैं करणी में, ये देखना है, ठीक है। लिखो सबसे बड़ा और सबसे छोटा नंबर फाइंड करना, सबसे, आज एक ही बताऊंगा इसका, ठीक है, सबसे बड़ा हुआ सबसे छोटा नंबर, सबसे छोटा नंबर फाइंड करना, ठीक है। फाइंड पूछेगा आपसे कि इसका सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, इसका सबसे छोटा नंबर कौन सा है, ठीक है। क्वेश्चन देखो इसी तरीके से देखो, लिखो रूट फाइव माइनस थ्री, दूसरा लिखो root seven minus root five, अगला लिखो root nine minus root seven, ठीक है। ऐसे ही अगला लिख लो root eleven minus root nine, इसमें सबसे बड़ा सबसे छोटा, मैं सबसे बड़ा सबसे छोटा, मैं सबसे बड़ा नंबर कौन सा है सबसे छोटा, कुछ भी पूछ सकता है, सबसे बड़ा व छोटा, ठीक है, नंबर कौन सा है। तो इसमें इसमें सीधे सीधे लिखते हैं बच्चों, आंसर लिखो, जब इसमें लिखना, जब इस तरह लिखो, देखो जब दिए गए नंबर का अंतर समान हो, यानी सेम गैप है, दो का अंतर यहाँ है, दो का यहाँ है, दो का यहाँ है, दो का ना, देखो जब दिए गए नंबर का अंतर समान हो तो सबसे छोटा नंबर सबसे बड़ा होता है, वह सबसे बड़ा नंबर सबसे छोटा होता है, ठीक है। सॉल्व कैसे करना है देखो, सॉल्यूशन कैसे निकालोगे इसको, देखो जब दिए गए नंबर के अंतर समान होते हैं, नंबर का अंतर समान हो, अंतर मतलब देखो पांच और तीन का दो, सात और पांच का दो, नौ और सात का दो, ग्यारह और नौ का दो, दिए गए नंबर का अंतर समान तो सबसे बड़ा नंबर सबसे छोटा व सबसे छोटा नंबर सबसे बड़ा होता है, नंबर सबसे बड़ा होता है, ठीक है। तो इसमें बताओ ये सबसे बड़ा सबसे छोटा होगा कह रहा है, तो सबसे बड़ा नंबर सबसे छोटा, यानी सबसे बड़ा इनमें कौन सा है, ये ये सबसे छोटा हो जाएगा। कब? जब दिए गए नंबर का अंतर समान हो, सबसे छोटा, और ये क्या हो जाएगा बच्चों, सबसे छोटा सबसे बड़ा हो जाएगा, ठीक है। क्या इसमें कोई दिक्कत हुई आपको? नहीं हुई। लेकिन अगर जरूरी नहीं है ऐसा क्वेश्चन आए, अगला क्वेश्चन कैसे आएगा वो चेक करना, ठीक है। जरूरी नहीं है कि ऐसा ही क्वेश्चन आएगा। अब देखना क्वेश्चन कैसे आ सकता है, जो पेपर में आपको बहुत ईजी है बच्चों। क्वेश्चन क्या पूछेगा आपसे, चार क्वेश्चन सीधे पूछेगा, चार विकल्प में रखे होंगे, इनमें से सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, सबसे छोटा नंबर कैसा है, ऐसा क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन ऐसा आ गया, देखो पूरा लिखना, करणी में लिखना टू, करणी थ्री के साथ थ्री, उसके बाद करणी थ्री के साथ फोर, करणी थ्री के साथ फोर, देन लिखो करणी फाइव, मतलब फाइव, नॉर्मल फाइव, ठीक है। मैं सबसे बड़ा व सबसे छोटा नंबर क्या होगा, मैं सबसे बड़ा व सबसे छोटा नंबर क्या होगा। इन क्वेश्चंस में क्या करते हैं बच्चों, सिंपल से समझना। सबसे पहले स्टेप वन लिखो, स्टेप वन, जो करणी का नंबर दिया होगा आपको, ठीक है, क्या दिया होगा बच्चों, करणी का नंबर, उसका एलसीएम निकालेंगे। सब सबसे पहले देखो करणी के नंबर का एलसीएम, पहला स्टेप। अब करणी का नंबर बताओ, दो तीन तीन दो, तो लिखो दो तीन तीन दो का एलसीएम कितना होगा, दो तीन तीन दो का एलसीएम बताओ, तीन दूना छह, तीन दूना छह, एलसीएम निकालना आपको बता रखा है, तो इसका एलसीएम आएगा बच्चों छह, इसीलिए एलसीएम पहले पढ़ाया गया था, ठीक है। स्टेप टू में क्या करोगे बच्चों, स्टेप वन के अंदर स्टेप नंबर टू, ठीक है, जो ये एलसीएम आया है, एलसीएम करणी के नंबर से उनको डिवाइड करोगे, यानी जो छह आया है ना, करणी का नंबर देखो, दो से छह को डिवाइड करोगे तीन, तीन से छह को डिवाइड करोगे दो, फिर इस तीन से छह को डिवाइड करोगे दो, फिर इस दो से छह को डिवाइड करोगे कितना आएगा तीन। तो जो डिवाइड करने के बाद आएगा, जो डिवाइड करने के बाद आएगा उनको क्या करोगे, करणी की पावर में रखोगे, करणी की क्या रखोगे, उसको पावर में रखोगे, बस उससे आपका पता चल जाएगा, ठीक है। तो देखो करणी के नंबर से, नंबर से एलसीएम को डिवाइड करेंगे, डिवाइड, फिर जो प्राप्त होगा, जो संख्या डिवाइड करेंगे, ठीक है, उसे, उसे करणी के अंदर वाले नंबर की पावर में ले जाएंगे, करणी के अंदर वाले नंबर के पावर में ले जाएंगे, ठीक है, बस आंसर आ जाएगा। अब कर दो डिवाइड, देखो आपने दो से किसको डिवाइड किया, छह को, कितना आएगा, तीन आएगा। तो पहला वाला देखो रूट टू की पावर थ्री हो गया, ठीक है। दूसरे को डिवाइड करो, तीन से छह को डिवाइड करो, दो आएगा, ले जाओ इसके अंदर, ये तीन की पावर दो हो गया ना, तीन दूना छह। तीसरे के अंदर ले जाओ, तीन तो ऐसा ही रहेगा, ये, ये तो ऐसा ही रहेगा, चार की पावर कितना लिखोगे, तीसरे वाले से डिवाइड करो, चार तो तीन दूना छह, दो, और चौथा नंबर कौन सा है, पांच, तो ऐसा ही रहेगा, पांच की पावर कितना होगा, दो से छह को डिवाइड करोगे तीन बार। अब बताओ सबसे बड़ा नंबर कौन सा दिख रहा है आपको, पांच का क्यूब कितना होगा, दो का क्यूब कितना होगा, तीन का क्यूब कितना होगा, चार का स्क्वायर कितना होगा। तो सबसे बड़ा सबसे छोटा नंबर बच्चों आपको बहुत इजीली मिल जाएगा, ठीक है। तो आप क्या करोगे, टू की पावर आपने क्यूब लिख दिया, थ्री, उसके बाद इसमें करणी का, सॉरी इसमें साइन जो लगाओगे ना, इसका लगाना ये नहीं रहेगा, इसमें एलसीएम लिखते हैं, ठीक है, ये एलसीएम लिखोगे तभी तो पता चलेगा, एलसीएम, ये एलसीएम आएगा, ठीक है। यहाँ पे एलसीएम लिखते हैं, ध्यान रखना, यहाँ पे एलसीएम लिखेंगे सॉल्व करने में बस। अब एलसीएम समान है, सबसे बड़ा नंबर बताओ, दो का क्यूब कितना होगा आठ, तीन का स्क्वायर कितना होगा नौ, चार का स्क्वायर सोलह, पांच का क्यूब, ये सबसे बड़ा नंबर ये हो गया बच्चों, सबसे बड़ा, ठीक है। और सबसे छोटा कितना होगा, दो का क्यूब सबसे छोटा, वन ही हुआ। बताओ कितना सिंपल है। आपको क्या करना है, करणी के नंबर्स जो दिए हैं उसको एलसीएम लिख देना है और उस एलसीएम को कर, जब सॉल्व करोगे उनके बाहर रख देना है, ये रख दिया छह छह छह। उसके बाद जो करणी के नंबर्स हैं उनको एलसीएम को डिवाइड किया, वो सब दो की पावर में, इनके अंदर वाले की पावर में चला जाएगा, आपको दिख जाएगा सबसे बड़ा कौन सा है सबसे छोटा। एक दो टाइप के क्वेश्चन मैं इसमें कराऊंगा कल आपको, आप लोग इसको तीन टाइप के क्वेश्चन जो हैं आपके, इनमें से संभवतः जो पहला टाइप है एक्स वाला और ये जो फाइंड करने वाला, वो तो सेकंड वाला तो मुश्किल से आएगा जो मैंने सेकंड में बताया। ये दो क्वेश्चनों में आपके पेपर में क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ही ज्यादा है, ठीक है। होपफुली ये क्लास आपकी समझ आई होगी, एक बार इसको सही तरीके से आप लोग रिवीजन कर लेना और प्रैक्टिस करोगे तो चीजें हो सकती हैं, ठीक है, बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। हम लोग कल मिलते हैं अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.